नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे में आपका तह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, खूबसूरत आखों की अगर है ख्वाहिश तो अपनाए ये टिप्स के बारे में, इस वीडियो को लास्ट तक देखें, ले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे तुरंट सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही अन्फॉर्मटिव जानकारी वाले वीडियो रोज लेक कराते रहते हैं इस जहां की नहीं है तुम्हारी आखें आसमा से ये किसने उतारी आखें तेरी आखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है शायरों ने इन दो आखों की तारीफ में न जाने कितने पन्ने रंगीन कर दिये लेकिन न उपमाए खत्म हुनी और नहीं आखों की तो आज हम आपको कुछ ऐसी मेकप टिप्स बताने जा रहे हैं जिनकी मदद से आप अपनी आँखों को बड़ा दिखा सकती हैं. वाटर लाइन पर ब्लेक लाइन लगाएं. अगर आपकी आँखे छोटी हैं तो कभी भी आइलाइन को अपनी आँखों के चारों तरफ ना लगाएं क्यूंकि इससे आपकी आँखे और ज्यादा छोटी लगने लगती हैं. आप आइलाइन को अपनी आँखों के किनारे तक ही लगाएं. ब्लश से लगाएं आई शेडो. अगर आपकी आँखे छोटी है तो पलकों के बाहरी किनारे पर उपर की तरफ हलके रंग का पाउडर शेडो छोटे ब्लश की मदद से लगाएं. प्रीच के पास गहरा शेडो प्रयोग करें. लेकिन नाग की तरफ आँखों के भी दिखाने के लिए मस्कारा का इस्तेमाल जरूरी है. इससे आपकी आँखों को बड़ा लुक तो मिलेगा ही साथ ही इससे आँखों की सुन्दरता भी बढ़ती है. शिमका प्रयोग. छोटी आँखों पर शिमका इस्तेमाल करना अच्छा होता है. यहे एक तरीके का चमकीला और वाट्स अप जैसी जगहों पर शेयर करना ना भूलें. और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटिट कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना ना भूले, हम जल्द से जल्द जवाब देंगे. और अगर आप इस चैन बढूंआख से जल्द जले, एस वीचे हो तो ना भूले वाट्स वीचे होई में यूली, हम जल्द से रिलेटियो से बड़ दे़ों कोई भी समने जरा गपकी कमें लêuस से वीचे हो ना भी सते रिलेवियों केद्स की पालले, एसमाम में हो थाधार मों क्वाले, ना दो से